तुड़े एंडियू बनाने के लिए हमें चाहिए बीन्स यह पापड़ी पीस मटर तुवर और चॉली हम कोई भी बीन्स एड़ कर सकते हैं साथ में मैं फ्रेंच बीन्स भी आड़ कर रही हूँ देन एम यूजिंग ग्रीन टर्मरिक लेसल गालिक बैंगन आलू हरी मिर्च हराप्याज रतालू टमाटर करी पत्ता और धन्या सबसे पहले हम जो पापड़ी है उसको बॉइल करने के लिए रख देंगे क्यूंकि वो थोड़ी सी कड़वी रहती है तो इसलिए करीबन 10 से 15 मिनिट तक उसको बॉइल करने रख देंगे नेक्स्ट टेप हम धन्या लसन मिर्च और हरे प्याज को पीस लेंगे मिक्सी में प्रिशनस पढ़ाने के लिए मैं थोड़े पीनट्स और आलमन्स भी क्रश करके सबजी में डालने वाले सबसे पहले एक कुकर में हम लेंगे टू टेबल स्पून ऑईल उसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा राई और मेथी डाला प्रिश में एड़ करेंगे करी पत्ता पर बाद एड़ करेंगे जो हमने हर चटनी बनाए तो हो बादा में और पीलत प्रेंगे थोड़ात राई पादा पादा में पीलत करेंगे करेंगे तो नातम अब हम सारी सबजियों को एक साथ मिला लेंगे रुसमे नमक हल्दी थोड़ी सी डालेगा क्योंकि हमने पीसे हुई हल्दी की पेस्ट भी ली है सो आधा टेबल स्पून गरम मसाला एक टेबल स्पून जीरा पाउडर एक टेबल स्पून दन्या पाउडर और थोड़ा सा शारी सबजियों को टोकर में डालके अच्छे से चला लें अब इसमें एड करेंगे गूर का पानी जे मैंने काफी समस्थ हले गूर और पानी को मिला लें हाफ छोटी कटोरी पानी पानी ज्यादा नहीं डालना है वरना सब्जी जियान रखें ज्यादा नहीं डालना है आपको वरना उंधियों की जैसी सूखी सब्दी राती है वैसी नहीं बनेगी और रसेदार सब्दी बन जाएगी अब हम अपने के करको बाइन सर देगे और करीबन 6-7 सीटी में गैस आफ कर देगे फाइनली हमारी सब्दी को खो चुकी है आज हमने सीखा उंधिय बनाना अगर आपको पसंद आ रहा हो दें प्लीज दो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर थैंक्यू फर वाचिंग